सरूरपूर इंडर्शिल एरिये के पास में जहां पर आपको 80,000 रुपे गच की जमीन मिल रही है बिल्कुल इसी इंडर्शिल एरिये के पास में 10,000 से 13,000 रुपे गच तक की जमीन अगरवाल प्रपेटीज आपको देने वाले हैं तो आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं फईदाबाद के अंदर हर्याना का सबसे ज्यादा ओधोगिक ऐसा शहर जिसके अंदर सेक्टर्स बने हुए हैं इनी सेक्टर्स के बीच में सेक्टर 53 के अंदर जहां पर सरूरपूर का इंडर्शिल एरिया है यहीं पर हम आपको देने वाले हैं जहां पर 80,000 और पगच की जमीन आपको मिलने वाली है जो कि 37 सालों से यानि 37 इर इसे लोगों को बसाती आ रही है और आज हम आपको इस ड्रोईंग की वीव से आपको दिखाने वाले हैं यह जो बसावट आपको वीडियो का अंदर नजर आ रही है न बाखी का remaining كमांड आपको को देना है । दो साल की किस्टों में जो कि ब्याज फ्री किस्टे होती है, आपको बताया किए साइड पे स्कुल बने जा रहा है, यह इस को नदे आपको नजर आ रहा है एक बहुत बढ़ा स्कुल बने जा रहा है, क्या नम है आपको या तभी किस् इसे इस स्कूल बनाए यह अब फ्लाल 10 नज्री से 10 वी तक होगा है इंग्लिश मीडियम स्कूल आपके साइट के बिल्कुल लगा हुआ है अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में पड़े एक हाई प्रोफाइल स्कूल के अंदर पड़े तो इस तरह का स्कूल भी आपके साइट भी बन रहा है यह आपको नजर याड़ वीडियो के अंदर इस कंपनी के से अधियर जहाजी सा मिल बच्चा बेजली का काम हो चोका है मकान पक्य मकान बने हुए और इसकूल बने जा रहा है दो तो-टिंथी मंजिल के मकान बने हुए त ऐसा क्या इस लुक्या पूम आया दो महीने हमें बिलकुल सभी सवाल है सर लोकेशन की बात बताओं तो सबसे पहले चीज जो है कि हमा लोग जो करें कम कर रहे हैं वो लोग ले करके अपना यहीं पर आपना मकाशन बना रहे हैं इस लोकेशल आपर मत्र और मत्र यहां यहां जट्ब कर लगे हुए अंदर आप 10 जाओच में जमीनoubl हैं बिल्कुल क्या बात है मतलब 70,000 रुपे गज में आपको प्रॉफिट बिल्राइब टेवन से बिल्कुल बिल्कुल इसलिए सर भूम हुआ है आप इसलिए बूम हुआ है और फैसलेटी की बात बताओं आप तो आप कमेरा गुमा के देख सकते हैं पूरा दो साल तीन साल क बिल्कुल ले लो आप मार्केट ले लो सब्जी मंदी ले लो यातायात का सुधा ले लो हर एक चीज़ का फैसलेटी मिलेगा अप लोकेशन ऐसी है जो 15,000 सरूर पूर के इंडेश्यल एरिया है इस इंडेश्यल एरिया के बिल्कुल लगी हुए साइट है जहां इंडेश् है उसे मगान बना के रहना चाहते हैं उसके लिए आप आपको नजर ही आ रहा हुगा यह जो मकान बने वह चाहते हो हमारे इनके अंदर लोग रह रहे हैं बिजली की कनेक्टिविटी और बड़ी बात आपको बताओं आप किसी के भी घर में आप जा सकते पुरवांचल भा बनाया है वह भी आसान किस्तों में देता हो पहले बनाओ आप रहो अफिर देते रहो पैसा पहले बाउंडी कर लो आप एक उर्विया मत दोसर को इस तरीके से बाउंडी कर लो आप जी क्या बात है 25 परसंदे के अपने मकान में रहो छबाबाब जेज़ तरीके से अल्चे की सथे अल्हे रहो झाल झाल झाल